आज के बाद से आप लोग भी belan को रोटी पर नहीं, पैरों पर घुमाएंगे ये वीडियो देखने के बाद। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए kitchen और घर के कामों को आसान करने के लिए कुछ छोटे छोटे टिप एंड ट्रिक लेकर के आई हूँ, जिससे आपके घर और kitchen के काम बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, चलते हैं आज की फर्स्ट टिप की तरफ। यह है हमारे डोर मैट की। अब सर्दियाँ आने वाली हैं, डोर मैट को वॉश करना बहुत ज़्यादा कठिन हो जाएगा। वॉश तो कर ही लेंगे लेकिन सूखना बहुत ज़्यादा कठिन हो जाएगा। तो इसे हम कैसे साफ़ करें? हम अपना डोर मैट लेंगे और उसे ऐसे ही सूखा डोर मैट को हम जो क्लॉथ वॉश वाला जो ब्रश होता है उससे हम इसे रगड़ देंगे। इससे आप देखेंगे कि जितने भी इसमें डस्ट पार्टिकल होंगे, धूल मट्टी जो भी डस्ट पार्टिकल होंगे वो निकल जाएंगे। आप लोग देख सकते हैं इसमें कितनी सारी डस्ट निकल आई है। इस तरीके से ये वाली टिप एंड ट्रिक बहुत ज़्यादा काम आती है अक्सर करके सर्दियों में। सर्दियों में वॉश करना तो बहुत आसान है कि हम वॉश कर लें डोर मैट को, कोई दिक्कत नहीं है, बट ये इतना मोटा रहता है कि इसे सूखने में तीन से चार दिन लग जाते हैं। तो इस तरीके से आप जब कड़ाके वाली सर्दी पड़ती है तो इस वाली ट्रिक को आप फॉलो कर सकते हैं। इससे आपके डोर मैट बिल्कुल भी गंदे नहीं होंगे, साफ़ सुथरे से आपके डोर मैट रहेंगे। तो फ्रेंड्स, ये वाली टिप एंड ट्रिक मैं भी फॉलो करती हूँ, आज के बाद से आप भी करेंगे। अब चलते हैं आज की नेक्स्ट टिप की तरफ। यह है कैसरोल की। हॉट पॉट जो होते हैं इसमें हम डेली यूज़ करते हैं और डेली हम इसमें रोटियां को रखते हैं और कवर करके छोड़ते हैं, जिसकी वजह से इसमें एक बैड स्मेल आने लगती है। हम इसे कितना भी वॉश कर लें, कितना भी कुछ भी कर लें, लेकिन उसके बाद भी इसकी स्मेल नहीं निकलती है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक माचिस लेंगे और उसको हम इसमें रख देंगे और इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे कवर करके। पाँच मिनट बाद हम देखेंगे खोल करके तो इसकी जो बैड स्मेल होगी वो पूरी की पूरी निकल जाएगी। यकीन मानिएगा फ्रेंड्स, ये वाली टिप एंड ट्रिक बहुत ज़्यादा कारगर होती है। अब चलते हैं आज की नेक्स्ट टिप की तरफ। सभी महिलाएं रोबोट की तरह सारे दिन काम करती रहती हैं, कभी घर का तो कभी kitchen का। kitchen में ही तीन से चार घंटे खड़े रहती हैं, उसके बाद पैरों में बहुत ज़्यादा थकावट हो जाती है। मन करता है कि कोई पैरों को हल्के हाथों से फेर दे, हाथ फेर दे या फिर हल्के हाथों से इसे हल्के हाथों से मसाज कर दे, लेकिन ऐसा नहीं हो पाता है। महिलाओं को इतना आराम मिल ही नहीं पाता है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हमारा जो kitchen में जो हम तीन से चार घंटे खड़े रहते हैं तो एक kitchen का ही टूल्स हमारे काम आएगा। हम एक belan लेंगे और belan को इस तरीके से हम हल्के हल्के हाथों से पैरों में घुमाएंगे। आप यकीन मानिएगा फ्रेंड्स, इतना राहत मिलती है, बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है। आप ये वाला एक बार ट्रिक ज़रूर फॉलो करिएगा। हाँ, आप एक अलग से belan पैरों के लिए रख सकते हैं जिससे कि आप रोटियां नहीं बेलते हैं और आप देखेंगे कि आपको बहुत ज़्यादा इससे फ़र्क दिखेगा।
अब चलते हैं आज की नेक्स्ट टिप के तरफ। इसके लिए हम एक बेकार कटोरी लेंगे जो हम kitchen में यूज़ नहीं करते हैं वो, और उसके बाद हम एक चम्मच के लगभग हम कोलगेट पेस्ट डालेंगे और एक से डेढ़ चम्मच के करीबन इसमें हमने हार्पिक डाला है और हम तीन चम्मच के लगभग हम इसमें विनेगर डालेंगे। और विनेगर डालने के बाद जब इसे मिक्स करेंगे तो आप लोग देखेंगे कि इसमें बहुत झागनुमा एक मिश्रण बन करके तैयार होगा। तो फ्रेंड्स, इस समय पर हमें ध्यान देना है कि कोई भी ऐसी चीज़ यूज़ नहीं करनी है जो कि हम kitchen में यूज़ करते हों। इसी वजह से मैंने स्पून का हेल्प ना लेकर के मैंने डायरेक्ट ब्रश से ही इस मिश्रण को बना लिया है, मिक्स कर लिया है। अब इस मिश्रण को हम थोड़ा सा ब्रश के ऊपर लेंगे और इसका यूज़ मैं बताती हूँ। जो भी हमारे घर में जो ये बोर्ड होते हैं, स्विच बोर्ड होते हैं, वो बहुत ज़्यादा गंदे हो जाते हैं क्योंकि इनका डेली ही यूज़ होता है और इसे हम पानी की हेल्प से बिल्कुल भी साफ़ नहीं कर सकते हैं या फिर जो भी लिक्विड वॉशर आते हैं उससे हम साफ़ नहीं कर सकते हैं क्योंकि इसमें करंट का फिर डर रहता है। तो इस वजह से हम इस मिश्रण को हम हल्का सा ब्रश के ऊपर लगाएंगे, उससे हम रफ़ करेंगे। आप लोग अंततः स्वयं अपनी आंखों से देख सकते हैं कितना डिफरेंस आ जाता है। इससे कोई डर नहीं रहता है। और आप ध्यान रखेंगे कि एक प्लास्टिक का ही बेकार टूथब्रश लेंगे जो आप अपने घर पे यूज़ ना करते हों। उसके बाद एक ख़राब कपड़ा लेंगे, क्लॉथ लेंगे कॉटन का, और उससे आप अच्छे से इसे पोंछ लेंगे। इसमें पानी नहीं रहता है तो इसमें करंट का भी कोई डर नहीं होगा। ये एक तरीके का ड्राई जैसा लिक्विड बन करके तैयार होता है। आप चलते हैं आज की नेक्स्ट टिप के तरफ, जो कि है हमारे kitchen में रखे हुए मसालों की। हम अक्सर करके क्या करते हैं, मसालों को स्टोर कर लेते हैं उन्हें मस पाउडर बना करके, और उसमें कुछ दिनों बाद हम देखते हैं तो छोटे-छोटे से उसमें कीड़े लगने लगते हैं, या फिर हम स्टोर करके अगर पंद्रह दिन के लिए, बीस दिन के लिए कहीं जा रहे हैं तो उसमें कीड़े लगने लगते हैं। इसके लिए हम क्या करेंगे कि आधी चम्मच नमक लेंगे और उसे हम इसमें मिक्स कर देंगे। ये आप कंटेनर देख सकते हैं, ये एक से डेढ़ किलो का कंटेनर है लगभग। इसमें हम मसाले रखते हैं और इसी तरीके से हम उन्हें सेफली रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की इतनी ही सी टिप एंड ट्रिक थी। I hope आप लोगों को पसंद आई होंगी। अगर आप लोगों में से इसमें एक भी टिप एंड ट्रिक अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने फैमिली एंड फ्रेंड के साथ शेयर तो करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलो friends, bye bye, take care, कल मिलते हैं। और फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी मत।